और आईए अब खबरों को विस्तार से जान लेते हैं और इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है मुंबई से वहां की एक इमारत में लगी आग से जुड़ी ये बड़ी खबर है इस हाथसे में मरनेवालों का आंकड़ा अब बढ़ गया है और साथ हो गया है पंद्रा लोग आग में जखमी हुए हैं मुंबई के तारदेव इलाके में आज सुभर रियाईशी बिल्डिंग में आग लग गई थी जानकारी ये मिली है कि आग बिल्डिंग के पंद्रवे फ्लोर से शुरू हुई और उपर की मन्जिलों तक फैल गई सबसे ज़्यादा नुकसान उननीसवे फ्लोर पर बताया जा रहा है आग पर काबू पा लिया गया है और मेरे सहियोगी सूरज ओज़ा इस वक्त मेरे साथ लाइव जुड़ रहे है ज्यादा जानकारी के लिए सूरज इस वक्त ताजा जानकारी क्या है ग्राउंड जीरो से आग पर काबू पाने के लिए 21 गाड़िया मौजूद थी क्या अब काबू पालिया गया है प्रिती फिलाल आग पर काबू पालिया है मैं आपको एक बार दिखाना चाहूंगा कि आपको वो काले निशान दिखाई दे रहोंगे इस बिल्डिंग के एक कमला बिल्डिंग है जो कि मुंबई सेंट्रल में स्थित है यह आग पहले पंदरवी मंजिल पर दीरे दीरे ऐसा बताया दे गए कि 119 माले पे जादा नुक्सान हुआ है इस पूरे मामले में कूल 15 लोग इंजर हुए थे जिसके बाद 7 लोगों को नायराइब थे स्प Richnd chip और कुछ लोगों को दूसरी अस्पिटाल भी ले जाए गया थे और कुछ लोगों को कस्तूर्भास प्ताल ह रहा गया था इन तीनों अस्पताल में इलाद चल रहा था इन सब का जिसमें से साथ लोगों की डेथ हो गई है फिलाल पुलिस पूरे मामले में एडियार दर्च कर रही है और यह इंकौरी कर रही कि आखिर आग लगने का कारण क्या हो सकता है फिलाल इस पूरी इमारत में ज मौझूद तो नहीं है या फिर आग के सफोकेशन के चलते कोई बेहोस्ट हो नहीं गया है आप देख सकते हैं कि यहां पर फायर बीड के अधिकारी जो आग बुझाने के लिए अंदर गयते वो धिरे धिरे अब बाहर आने आ रहे हैं ऐसा बता जा रहा है कि आग पूरे त समाम जानकारी के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया और आगे के अपडेट्स में हम आपसे लेते रहेंगे